Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरी तबीयत कुछ खास ठीक नहीं है, आवाज़ से आप लोग को समझ में आ रही होगी, गला थोड़ा सा फंसा हुआ है और सर्दी बुखार भी हो रही है, क्योंकि ना मैं कहीं भी जाती आती हूँ ना तो मेरा थोड़ा सा मतलब तबीयत ख़राब हो जाता है। जब भी मैं जगह चेंज करती हूँ तो पानी पानी जो मिलता है ना उसकी वजह से थोड़ा दिक्कत हो जाती है मुझे। मेरी इम्यूनिटी पावर जो है वो काफ़ी कमज़ोर है, इसीलिए मैं ट्रैवल करना ज़्यादा नहीं चाहती हूँ। तो घर से आई हूँ, मायके से ससुराल पहुँच चुकी हूँ मैं, और यहाँ पे मैं अभी अनार छील रही हूँ। मम्मी अनार दी थी, आप लोग देखे होंगे पिछले व्लॉग्स में, जिसमें मैंने ये शेयर किया था कि मुझे मायके से क्या क्या मिला है विदाई में। तो यहाँ पे अनार मम्मी दे चुकी थी ना मुझे, तो अनार भी दी थी, सेव भी दी थी। तो सेव तो मैं खा चुकी हूँ, लेकिन अनार जो है वो बचा हुआ है अभी तक, क्योंकि अनार मुझे उतना भी पसंद नहीं है और ख़ास करके ये छील के खाना पड़ता है ना, तो अपने लिए छीलना ना उतना मुझे वो नहीं लगता है, तो इसीलिए मतलब रखा हुआ था। लेकिन मैं सोच रही हूँ अब खा के इसको ख़त्म करूँ। यहाँ पे मैंने अनार छील लिया है तो मैं इसको खाने जा रही हूँ। मम्मी को बहुत वो लगता है ना कि जैसे कि मिसकैरेज हुआ तो ब्लड की कमी हुई होगी, इसीलिए मम्मी दे दी थी मेरे लिए। और यहाँ पे मैं मूंग दाल का आज दाल बनाने वाली हूँ, मसाले वाली दाल। इसको मैंने रात में ही फूलने के लिए डाल दिया था। ये भी मूंग दाल भी जो है ये भी मैं मायके से ही लेके आई हूँ। आप लोग देखे होंगे व्लॉग्स में मैंने बताया था कि मूंग दाल लेके आई हूँ। तो इसको मैं अभी उबालने वाली हूँ। इसको रात में फूलने के लिए डाल दी थी, उसके बाद उबालने वाली हूँ। मम्मी बताई थी कि इसको बनाना इस तरह से तो बहुत अच्छा लगेगा मसाले वाली मूंग दाल। इधर मैंने आटा गूँथने के लिए आटा निकाल लिया है, मैंने इसमें अजवाइन डाल दिया है और नमक डाल दिया है। अब इसको मैं गूँथूँगी क्योंकि आज मैं पूरी बनाने वाली हूँ, तो पूरी और मूंग दाल बनाऊँगी, मसाले वाली मूंग दाल। हमारे घर में खेती होती है ना, तो इसीलिए मूंग खेत में हुआ था तो मम्मी दी थी। यहाँ पे ये देखिए मैंने मूंग दाल को उबाल लिया है और मूंग दाल बहुत फ़ायदेमंद होता है ना, डाइजेस्टिव भी होता है और इससे इम्यूनिटी पावर भी मजबूत होती है। तो यहाँ पे मैंने प्याज काट लिया है, टमाटर काट लिया है, हरी मिर्च, अदरक और लहसुन ले लिया है। इसको मैं कूटूँगी और ये एक गरम मसाला भी मैंने लिया है। तो मसाले वाली मूंग दाल बनाऊँगी मैं। मम्मी का रेसिपी है, मम्मी ही बताई थी मुझे, तो मैं फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ, देखिए कैसा बनता है। तो कढ़ाई को मैंने चढ़ा दिया है गैस चूल्हे पे। कढ़ाई जो है अभी गर्म हो रहा है। मुझे मम्मी की रेसिपी बहुत अच्छी लगती है, इसलिए मैं ट्राई करती हूँ। जब भी जाती हूँ कुछ ना कुछ सीख के आती हूँ। तो कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया है, जीरा डाल दिया है मैंने। उसके बाद एक एक लाल मिर्च और एक तेज़पत्ता डाल दिया। तेल ज़्यादा नहीं डालते हम लोग, पता ही है आप लोग को। और इसके बाद मैं प्याज डाल दी हूँ, काट के जो प्याज रखी थी वो वाला। और इसको मैं फ्राई करूँगी दो मिनट तक। इसमें मैं अभी नमक डाल दे रही हूँ कि ताकि प्याज जो है जल्दी से गल जाए। और इसके बाद टमाटर और जो अदरक लहसुन वो सब कूट के डालूँगी। और उसके बाद सब मसाले डाल के और फ्राई करूँगी मसाले को अच्छी तरह से और उसके बाद फिर उसमें मूंग दाल डाल दूँगी और उसको अच्छे तरह से दाल बना लूँगी मतलब कि तड़का लगा रही हूँ। आप लोग ये समझ जाओ कि मूंग दाल को जिसको मैंने फुला के रखा है वो उसका तड़का लगा रही हूँ। और इसके साथ पूरी खाओगे ना तो बहुत ही अच्छा लगेगा। ही ऐसा मेरी मम्मी बताई थी कि ऐसे ऐसे दाल बनाना तो अच्छा बनेगा, इसीलिए मैं ट्राई कर रही हूँ। पता नहीं कैसा बनेगा, क्या होगा, भगवान जाने। मैं कोशिश करते रहती हूँ कि कुछ ना कुछ सीखते रहूँ, क्योंकि शादी के टाइम तो मैं उतना कुछ सीख नहीं पाई थी। पढ़ाई पीरियड चल रहा था, अभी ग्रेजुएशन भी मेरा कंप्लीट नहीं हुआ था ना उस टाइम, तो जल्दी जल्दी शादी हो गई थी तो उतना कुछ मैं सीख नहीं पाई थी। लेकिन जैसे मतलब शादी हो गई ना तो उस टाइम से बहुत कुछ सीख ली। हर लड़की शादी के बाद बहुत कुछ सीखती है है ना। मायके से आई हूँ ना, मेरा मन बिल्कुल भी नहीं लग रहा है, बहुत ज़्यादा मतलब याद आती है घर की। बट क्या कर सकते हैं, हम लड़कियों की यही ज़िंदगी है, हमारी बेटी, हम जो भी बेटियाँ होती हैं ना उन, उनकी यही ज़िंदगी होती है कि आप मतलब पले पोसे किसी और के घर और रहना किसी और के घर है। तो बस वही वाली बात है। थोड़ा मुझे वो लगता है कभी कभी मन नहीं लगता है, लेकिन फिर बाद में मैं मन को समझा लेती हूँ कि अब तो यहीं रहना है, हंस के रहो चाहे रो के रहो, तो बेटर यही है कि हंस के ही रहो, अपने आप को बिज़ी रखो तो कम याद आएगा। मेरे घर में, मेरे मायके में बहुत सारे लोग हैं, आप लोग देखे होंगे, जॉइंट फैमिली है, बहुत सारे लोग हैं, तो वहाँ पे ना टाइम का पता ही नहीं चलता है। बट यहाँ पे मुझे थोड़ा सा वो लगने लगता है, यहाँ अकेली पड़ जाती हूँ, लेकिन काम में फिर बिज़ी हो जाती हूँ ना, उतना समझ में भी नहीं आता है। और आप लोगों के साथ बातें होती रहती है, आप लोग कमेंट्स करते हो, आप लोगों के कमेंट्स के रिप्लाई करती हूँ। बहुत सारे मेरे यूट्यूबर्स फ्रेंड्स हैं जिनकी वीडियोस देखती हूँ ना तो मन लग जाता है, उतना भी कोई वो नहीं होता है। पढ़ाई वढ़ाई भी है ना, पढ़ाई लिखाई भी करती हूँ तो फिर मतलब ठीक है, चल जाता है काम। यहाँ पे मैं भी पूरी बनाने लगी हूँ, पूरी बनाऊँगी चार लोग के लिए, मैं अपने लिए, पतिदेव के लिए भी और सास ससुर के लिए, और मेरी दोनों ननद तो डाइटिंग पे हैं तो उन लोग के लिए मैंने रोटी बना दिया था पहले ही। तो बस अभी पूरी बना लूँगी और उसके बाद हम लोग खाएँगे दाल और पूरी। जिसको अच्छा लगेगा दाल वो खाएगा, अदरवाइज़ जिसको नहीं अच्छा लगेगा तो नहीं खाएगा। मुझे तो अच्छा लगेगा क्योंकि मैं अपने मायके से लाई हूँ तो मैं तो खाऊँगी ही भाई। तो यही है, ये सब चल रहा है, रेगुलर रूटीन चल रही है, जैसा पहले चलता था वैसे ही चल रहा है। ज़्यादा दिन मायके में नहीं रह पाई तो मुझे बुरा भी लग रहा था, और मायके में Function था इसीलिए मैं गई थी, अदरवाइज़ मुझे अभी जाना भी नहीं था। कैसे कैसे मैं चली गई थी, इस बार Function था इसी वजह से जाना हो गया, अदरवाइज़ अभी मैं जा भी नहीं पाती। तो बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि क्या Function था, बता नहीं रही हो, उल्लू बना रही हो। तो आज मैं आप लोग को सारा, जितने भी आप लोग के सारे क्वेश्चन है ना, सबका जवाब मैं दे दूँगी आज। यहाँ पे मेरी पूरी बन चुकी है, तो अब हम इसको ढक देते हैं, सारे पूरियों को ढक दे रही हूँ मैं। और जो हम लोग को खाना है वो हम, मैं जा रही हूँ खाना और ढक दे रही हूँ, जिसको भूख लगेगा वो खाएगा। तो यहाँ पे मैंने थाली निकाल लिया है, पूरी और दाल और प्याज। मैं और पतिदेव अभी खाना खाने जा रहे हैं। आप लोग को भी अगर देख के भूख लग गई है तो आप लोग भी आ सकते हो खाने के लिए। आप लोग के लिए भी मैं थाली परोस दूँगी। तो चलिए अभी हम लोग खाना खा लेते हैं, उसके बाद फिर आप लोगों से मैं बातें करूँगी।
तो फाइनली सारा काम मैंने ख़त्म कर लिया है और आप लोग के बहुत सारे सवाल आए हुए हैं, बहुत सारे सवालों के जवाब देना है मुझे। बहुत सारे लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, बहुत कमेंट पढ़ा मैंने, बहुत ज़्यादा। बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि हाँ आप जब भी कंफर्टेबल हो तभी बताना कि क्या हुआ है, क्या हो रहा है, घर में कौन सा Function है। और बहुत सारे लोग बैड कमेंट्स भी करते हैं कि तुम उल्लू बना रही हो, तुम बेवकूफ़ बना रही हो, तुम पागल बना रही हो, तुम हम लोग का टाइम वेस्ट कर रही हो। तो आप लोग मुझे कोई नया तो देख नहीं रहे हो, मैं कोई नई चैनल क्रिएट करके तो नहीं बैठी हूँ। मैं दो साल से हूँ यूट्यूब पे और दो साल से आप लोग लगातार मुझे देख रहे हो। तो क्या आप लोग को लगता है कि मैं आप लोग को उल्लू बनाऊंगी, आप लोग का टाइम बर्बाद करूंगी, आप लोग को पागल बनाऊंगी? मतलब थोड़ा सा ना बुरा लगता है जब आप लोग ऐसे कमेंट करते हो, क्योंकि कोई मैं नई नहीं हूँ, मैं बहुत पुरानी हूँ, बहुत दो साल से मैं यूट्यूब पे हूँ और मैंने कभी भी ऐसी बात नहीं की है। कुछ तो मेरी मजबूरी होगी जिसकी वजह से मैं नहीं बता रही थी, आप लोग को समझना चाहिए। मैं बार बार मैं हर ब्लॉग में कह रही हूँ कि मैं बहुत मजबूर हूँ, बहुत ज़्यादा मजबूर हूँ, मैं नहीं बता पा रही हूँ आप लोग को। बट मैंने ये भी कहा था ना कि समय आने दीजिए, सब कुछ ठीक होने दीजिए, मैं आप लोग को जल्दी ही बताऊंगी। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हमारे बस की नहीं होती है। मैं यूट्यूब पे हूँ, मैं आप लोग के साथ अपना रेगुलर व्लॉग शेयर करती हूँ। इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि मेरे आगे पीछे कोई रोकने टोकने वाला नहीं है, कोई मुझे डांटने वाला नहीं है, मैं जो चाहूँ वो कर सकती हूँ, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। मुझे भी बहुत कुछ सुनना पड़ता है, बहुत कुछ सुनना पड़ता है और बहुत ऐसी चीज़ें होती है जो मैं नहीं बता पाती हूँ, चाह के भी आप लोग को नहीं बता पाती हूँ। तो बस कुछ ऐसी तरह की मजबूरी थी। मैं आप लोगों के साथ सब कुछ धीरे धीरे शेयर करूँगी। यहाँ तक कि मैं अपनी पर्सनल बातें भी आप लोग के साथ शेयर कर देती हूँ, तो फिर आप लोग कैसे सोच सकते हो कि मैं पागल बना रही हूँ, मैं उल्लू बना रही हूँ। थोड़ा सा बुरा लगता है, हर्ट होता है, क्योंकि मैंने कभी ऐसा कुछ किया ही नहीं है जिसकी वजह से मैं ये सोचूं कि मैं किसी को उल्लू बना रही हूँ, मैं किसी को पागल बना रही हूँ। इतना आप लोग जान जाओ कि मेरे घर में जो था, मेरे मायके में वो शादी का ही Function हो रहा था। बहुत सारे लोग गेस भी कर चुके हैं कि क्या हो रहा होगा। जो लोग बिहार के हैं, जो लोग भोजपुर के हैं, वो लोग जो भी विधि व्यवहार हो रहे थे, रस्म हो रहे थे, वो चीज़ देख के समझ रहे थे कि क्या हो रहा है, कौन सा Function चल रहा है। बहुत सारे लोग कमेंट किए थे कि आपके घर में शादी है, तो मेरे घर में शादी बिल्कुल भी नहीं थी।
और बहुत सारे लोग तो एकदम एग्जैक्ट गेस कर लिए थे कि क्या थी मेरे घर में, क्या था उस टाइम जब मैं फ़ंक्शन में गई थी। मैं गई थी छब्बीस तारीख को, उस दिन सैटरडे था। सैटरडे के सुबह सुबह हम लोग निकले थे। छब्बीस तारीख को सुबह सुबह हम लोग निकले थे। मैं और पति देव कार से गए थे हम लोग। और उसके बाद मैं आ आ चुकी हूँ नेक्स्ट सैटरडे को। तीन तारीख को मैं यहाँ पे पहुँच चुकी हूँ और आज सोलह तारीख है। तो आप लोग सोच लो कि मुझे मेरे मायके से आए हुए, ससुराल आए हुए तीन तारीख से सोलह तारीख यानी कि तेरह तेरह दिन हो चुके हैं। मैंने तेरह दिन में एक भी व्लॉग शूट नहीं किया है क्योंकि मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आवाज़ से आप लोगों को समझ में आ रही होगी। मैं इतना रोई हूँ ना, बहुत रोई हूँ आते टाइम। और जब भी मैं जगह चेंज करती हूँ, जैसे कि मायके ससुराल जाती हूँ, ससुराल से मायके आती हूँ ना, मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। इम्यूनिटी पावर मेरा कमज़ोर है इस वजह से। तेरह दिन हो चुके हैं आए हुए, मैंने कोई भी व्लॉग शूट नहीं किया। रेगुलर वैसे ही चल रहा है जैसे पहले चलता था, सब कुछ वैसे ही है, वही काम वही सब कुछ, बट मैंने व्लॉग शूट नहीं किया। जिस दिन मैं आई थी उसी दिन मैंने आप लोगों के साथ ये शेयर कर दिया था, ये वाला वीडियो की मैं मेरे मायके से क्या क्या मिला है, वो वाला व्लॉग मैंने उसी दिन शूट कर लिया था, बट अभी वो अपलोड हुआ है। तो जितने भी अभी आप लोग व्लॉग्स देख रहे हो ये सब बहुत पुराने पुराने व्लॉग्स हैं। I think आठ दस दिन पहले पहले का व्लॉग्स था जो भी मैंने आप लोग के साथ शेयर किया था। मैं मायके गई थी ना, हर एक मोमेंट को मैंने कैप्चर किया था। मैं लगभग पाँच दिन या छः दिन रही थी। सैटरडे को मैं पहुंची थी शाम में और उसके अगले सैटरडे को मैं यहाँ पे आ चुकी थी सुबह में ही। शुक्रवार को ही हम लोग निकल चुके थे वहाँ से, रात में सात बजे मैं वहाँ से निकल चुकी थी। तो ये भी मान के चलो कि पाँच छः दिन मैं वहाँ पे रुकी थी। और आप लोग पूछ रहे हो कि क्या था फंक्शन, किस लिए गई थी मैं, तो पतिदेव भी साथ में गए थे। और मैंने आप लोग से कहा था कि कुछ बहुत आ, मतलब ऐसा था ज़रूरी जो पतिदेव को भी जाना ज़रूरी था और अच्छी ही चीज़ें थी। जो भी था वो अब शादी से रिलेटेड था, शादी नहीं थी बट शादी से रिलेटेड था। तो क्या था मैं आप लोगों को बता दूँ, मेरे भैया की जो मुझसे डेढ़ साल बड़े हैं, सिर्फ डेढ़ साल बड़े हैं, उनकी छेका थी। छेका मतलब वरक्षा, मतलब जो यूपी में बोला जाता है वरक्षा बोला जाता है और हमारे बिहार में उसको छेका बोला जाता है और हिंदी लैंग्वेज में उसको रोका बोला जाता है और इंग्लिश लैंग्वेज में उसको एंगेजमेंट बोला जाता है। तो एंगेजमेंट तो जो होता है रिंग सेरेमनी होता है, बट हमारे बिहार में छेका होता है। मेरा तो रिंग सेरेमनी हुआ था, लेकिन भैया का छेका हुआ। कि छेका में ये होता है कि जब किसी की शादी तय हो जाती है तो मतलब ये प्रूफ करने के लिए आ, मतलब एक वो होता है कि अब जो लड़का है या फिर लड़की है उसका जो रिश्ता है वो कहीं और नहीं देखा जाएगा। मतलब कि मैंने मेरी रिश्ता जो तय हो गई किसी के साथ तो उनको जो हो, होता है छेका कर दिया जाता है, मेरा छेका कर दिया जाता है कि अब हम दोनों के रिश्ता तय हो चुका है, अब हम लोग के लिए कोई और रिश्ता नहीं देखा जाएगा। तो वही भैया की छेका थी और छेका का ही सारा व्लॉग था। लेकिन मैं क्यों नहीं बता पाई आप लोग को, गांव में जो होता है ना वो शादी ब्याह के बाद जो होते हैं इतना जल्दी मतलब पब्लिक नहीं किया जाता है। बट मेरे घर में तो कर दिया जाता है, लेकिन फिर से भी सोशल मीडिया पर नहीं करना था। और मेरे भैया को बिल्कुल भी नहीं पसंद था कि मैं उनके छेका की बात अपने यूट्यूब चैनल पे करूँ। क्यों नहीं पसंद था ये मैं आप लोग को जल्दी ही बताऊँगी। लेकिन भैया को बिल्कुल भी नहीं पसंद था कि मैं अपने यूट्यूब चैनल पे उनके छेका की कोई भी वीडियो शेयर करूँ या फिर मैं ये बताऊँ कि मेरे भैया की छेका है। अभी वो 25 साल के हैं और उनकी भी शादी बहुत जल्दी हो रही है। मेरी शादी तो चार साल पहले ही हो गई थी, जब मैं बीस बीस की थी ना, मेरा बीस चल रहा था तभी मेरी शादी हो गई थी। भैया मुझसे एक डेढ़ साल बड़े हैं तो अभी वो पच्चीस साल के हो चुके हैं, लेकिन लेकिन हमारे यहाँ ना जल्दी जल्दी शादी कर दी जाती है। तो थोड़ा सा ना शर्म फील होता है लड़का या लड़की किसी को भी। जैसे कि मेरी भी शादी हो रही थी ना तो मुझे बहुत मतलब शर्मिंदगी फील होती थी कि मेरे क्लास में किसी की भी शादी नहीं हुई है और ना ही किसी की होने वाली है और मेरी शादी हो रही है। तो शायद भैया को भी ऐसा लगता होगा, जहाँ तक मुझे लगता है। इसलिए वो मना किए थे मुझे कि तुम अपने यूट्यूब पे मेरी मेरी शादी से रिलेटेड कोई भी बात नहीं करोगी या फिर मेरे रोका, मेरे छेके का वीडियो नहीं डालोगी या फिर मेरे छेके के बारे में किसी को भी नहीं बताओगी। लेकिन अभी मैं मम्मी से पूछी थी तो मम्मी बोले कि बता सकती हो, जब बहुत ज़्यादा तुम्हारे सब्सक्राइबर्स तुमसे पूछ रहे हैं तो तुम बता देना कि भैया का छेका था। तो मैंने कहा, ठीक है मम्मी, इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ क्योंकि आप लोग बहुत ज़्यादा पूछ रहे हो और वो मतलब कुछ अजीब अजीब से कमेंट्स भी आ रहे हैं तो थोड़ा मुझे भी बुरा लग रहा है। तो बस यही बात था कि भैया की छेका थी और आप लोग सोचो कि अगर मुझे बताना होता, मैं बता के अगर वीडियो शेयर करती आप लोगों के साथ तो उस पर कितने अच्छे व्यूज़ आते, बहुत अच्छे व्यूज़ आते। मैं बोलती, मैं हर बात पे ये बोलती, मेरे भैया की छेका, मेरे भैया का छेका, मेरे भैया का छेका। तो आप लोग सोचो कि उस पर कितने अच्छे व्यूज़ आते। बिहार से जितने भी लोग होते, वो सब देखते ना रस्म रिवाज, कितना खुश होते देख देख के तो बहुत व्यूज़ आता। लेकिन मेरी बहुत बड़ी मजबूरी थी, इसलिए ना मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर रही थी। आप लोग समझ नहीं रहे थे ना, मुझे बहुत अजीब लग रहा था। लेकिन बहुत सारे लोग समझे भी उसको, दिल से thank you कि आप लोग मुझे समझे। और जो लोग नहीं समझे वो इस वीडियो के बाद तो समझ ही जाएँगे। तो चलिए इस ब्लॉग को मैं ही पेंट कर रही हूँ, काफ़ी लंबा ब्लॉग हो गया है, बट आप लोग के सवालों के जवाब भी मैंने दे दिए। और तबीयत ख़राब है, नहीं बोल पा रही हूँ, बट फिर भी मुझे लग रहा था कि नहीं बता देना चाहिए अब, क्योंकि बहुत लोग परेशान हो रहे हैं। तो आज के ब्लॉग मैं ये पेंट कर रही हूँ। आगे की बहुत सारी बातें हैं जो मैं अभी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मैं भी लगातार बोल नहीं पा रही हूँ, तकलीफ़ हो रही है थोड़ी सी, गला में प्रॉब्लम है। तो आज के लिए bye, take care and जय हिंद, जय भारत।